दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मिलाप गुप्ता और आप देख रहे हैं इस वीडियो को आपके अपने YouTube channel English with Milap पर। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जो स्टूडेंट्स बिल्कुल बेसिक से english को सीखना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो डेडिकेटेड है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से शब्दों के उच्चारण को किया जाता है। जैसे आप हिंदी सीखते हैं तो आपको पता होना चाहिए छोटी की मात्रा लगती है तो क्या उच्चारण जाएगा, बड़ी की मात्रा का क्या साउंड होता है, छोटे ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा किसी शब्द के अगर नीचे लगी होती है तो हम उसको कैसे पढ़ते हैं, किसी अक्षर के नीचे लगी होती है तो हम उसे क्या उच्चारण निकालते हैं। इसी तरह से english लैंग्वेज के अंदर भी मात्राएं होती हैं और उसी तरह से यहाँ पर भी वर्ड्स होते हैं, जैसे हम बोलते हैं कि अक्षर होते हैं। हमारे ए बी सी डी के अंदर आप याद रखें कि A E I O U, ये जो पांच आप अक्षर देख रहे हैं A E I O U, ये इनको english में बोलते हैं लेटर्स। क्या बोलते हैं? लेटर्स। इन्हें हम बोलते हैं english में लेटर्स। इन लेटर्स को, सिर्फ A E I O U को, इन लेटर्स को हम एक और नाम से जानते हैं, वाउल। इन्हें पढ़ते हैं वाउल्स। ये ज्यादा हैं तो वाउल्स। और वाउल ही वाउल साउंड निकालते हैं, ध्यान रखना। और अगर आपको वाउल साउंड की जानकारी हो जाए तो आप english का बड़े से बड़ा वर्ड आराम से पढ़ सकते हैं और उसको राइट प्रोनाउंस कर सकते हैं, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं उच्चारण करना। एग्जाम्पल से अगर मैं आपको बताऊं, अगर मैं यहां पे लिखता हूं, मान लीजिए अपना नाम मैं लिखता हूं मिलाप। अगर आपको हिंदी में छोटी की मात्रा की जानकारी नहीं है, अगर आपको नहीं पता कि बड़े आ का डंडा किस तरह का साउंड निकालता है, तो आप इस शब्द को पढ़ ही नहीं पाएंगे। आप इसे कुछ भी पढ़ सकते हैं, मलाप, मलेप, मिलोप, कुछ भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको नहीं जानकारी है कि छोटी की मात्रा हो तो माँ पे छोटी की मात्रा हो तो मी, ला पे आ का डंडा लगाओ तो ला, मिला, और लास्ट में पा है तो प, मिलाप। इसी तरह से बच्चों की तरह आज मैं आपको english को भी पढ़ना सिखाऊंगा, बड़े ध्यान से वीडियो को देखना, ठीक है। और उससे पहले आप एक काम और कर सकते हैं, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पे पहली बार आए हो तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये सीरीज आपको मिलती रहेगी। हम आपको इन सब की प्रोनाउंसिएशन सिखाएंगे, किस तरह से वर्ड्स डबल हो जाते हैं, डबल ई हो जाता है, ए आई हो जाता है, ए ई हो जाता है, या ओ यू एक साथ आ जाए तो वर्ड में या शब्द में क्या उच्चारण निकलता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ रूल्स होते हैं जिनको आपको समझना होगा। A E I O U मैंने आपको बताया, इन लेटर्स को हम बोलते हैं वाउल साउंड, और नीचे होते हैं consonant. B C D F G H जितने भी बचे हैं, A E I O U को निकालकर ए बी सी डी के अंदर जितना भी बचा, ये सारे क्या हैं, ये कॉन्सोनेंट साउंड हैं। तो ये हो गया हमारा वाउल साउंड और नीचे हमारा हो गया कॉन्सोनेंट साउंड, ठीक है। अब हम किसी शब्द को कैसे पढ़ते हैं, कैसे पता चले। फॉर एग्जाम्पल अगर एक नया बच्चा इसको सीखेगा तो इसे पढ़ेगा बाट, लेकिन इसे पढ़ते हैं बैट। इसे पढ़ेगा काल या कल, लेकिन ये कॉल होता है। ये पड़ेगा बके, देखो ब के या बा के, लेकिन ये बेक है। इसी तरह से इसे पढ़ सकता है टीन, लेकिन ये टेन है। इसे पियर पढ़ सकता है या पीर पढ़ सकता है। इसी तरह से इसे पढ़ेगा फिले, इसे कान पढ़ सकता है, इसे फोरम पढ़ सकता है, इसे क्या पढ़ सकता है, इसे फिला पढ़ सकता है, फिला। लेकिन ये इनके उच्चारण नहीं होते। तो अगर आपको सही गाइडेंस मिल जाए, आपको सही से पता चल जाए कि किसी वर्ड को पढ़ने के लिए आपको इनके रूल्स जानने बहुत ज़रूरी हैं, अगर वो आपको पता चल जाए तो आप इंग्लिश के किसी भी बड़े से बड़े या छोटे से छोटे वर्ड को बहुत अच्छे से प्रोनाउंस कर पाएंगे विदाउट गाइड के, विदाउट हेल्प के। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहले हमारे पास टॉपिक है रूल नंबर वन। हमारा रूल नंबर वन क्या कहता है, आइए देखते हैं। हमारा रूल वन कहता है जब दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए आए तो ए को ए से पढ़ते हैं, वाओ, यानी ए का साउंड ए हो जाता है जब ये दो कॉन्सोनेंट के बीच में आता है। जैसे बी और जी, ये दोनों हमारे क्या है, बी क्या है हमारा कॉन्सोनेंट है, जी हमारा क्या है कॉन्सोनेंट है, इन दोनों के बीच में ए क्या है हमारा वाउल है। तो सीवीसी का फार्मूला कह रहा है ये, सीवीसी का फार्मूला लगाओ तो ए का साउंड जो क्या होता है वो ए हो जाता है। तो ये हो गया बैग, क्या साउंड हो गया ए का, बैग। इसी तरह से यहां पर सी ए टी कट नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते हैं क्या, इसे पढ़ते हैं कैट। देख रहे हो आप, ए का साउंड आ गया। ऐसे ही एफ क्या है हमारा, एस हमारा, एफ हमारा कॉन्सोनेंट है, एन हमारा कॉन्सोनेंट है, ए हमारा वाउल है, तो ये हो गया fan, it's not fun, fan. ऐसे ही इट्स नॉट बर्ड, ये हो गया बैड, है ना, ये हो गया कैप। तो बीच में दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए लगा है हैट, दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए लगा हुआ है can, R A T not रट, रैट। इसी तरह से यहां पर एफ ए टी फट नहीं, एफ ए टी फैट, और M A N man. Clear है? दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए दिखाई दे रहा है तो क्या करना है आपको, ए का साउंड निकालना है। ए का साउंड लगा के आप वर्ड को बना पाएंगे। चलिए रूल नंबर टू देखते हैं। रूल नंबर टू क्या कहता है, ध्यान से देखिए। यहां पर रूल नंबर टू कहता है जब किसी वर्ड में ए आए और ए के बाद एक कॉन्सोनेंट को छोड़कर लास्ट में ई हो, ध्यान से देखना, तो ए को ए से उच्चारित किया जाता है, यानी इसका उच्चारण ए से किया जाएगा। ठीक है, जैसे बी, यहां पर हमारा है बी, बी के बाद आ गया ए, ए क्या है हमारा वाउल है, यहां पे बी क्या है कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट के वाउल आया, तो वर्ड में ए आए, अब वर्ड में ए तो आया हुआ है, ए के बाद अगर एक कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट हमारा के आ गया ना, और के के बाद एक और ई आ गया, जो मैंने बताया आपको कि यहाँ पर लास्ट में ई हो तो इसको हम ए से पढ़ेंगे, तो इसे पढ़ेंगे बेक, ऐसे ही इसे पढ़ेंगे लेट, इसे पढ़ेंगे हेट। यहाँ पर हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट है, बीच में क्या है, एक वाउल लगा हुआ है ए, उसके बाद फिर एक कॉन्सोनेंट है और कॉन्सोनेंट के बाद लास्ट में ई लगा हुआ है, तो इसे कके नहीं केक पढ़ेंगे। ऐसे ही मेक, और इसी तरह से रेक, डेट, इसे डटे नहीं पढ़ना है, डटे, इसे पढ़ना है डेट, क्योंकि ए है फिर हमारा एक कॉन्सोनेंट है और लास्ट में ई लगा हुआ है, तो ए का साउंड आना, डेट, बेस, फेक, और ऐसे ही सेम। आई होप आपको टॉपिक टू, ये कॉन्सेप्ट टू भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए कॉन्सेप्ट टू समझ आया, अब चलते हैं कॉन्सेप्ट नंबर थ्री पे। ये देखिए रूल कितना इजी है, सिंपल है, बट मैं लिख कर दे सकता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे अभी और इस कॉन्सेप्ट को कहीं नोट करेंगे या अपने दिमाग में बैठा लेंगे, तो आप किसी बड़े से बड़े वर्ड को पढ़ने में, प्रोनाउंस करने में कभी गलती नहीं करेंगे, क्योंकि ये बेस रूल है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। जब किसी वर्ड में ए के बाद डबल एल आए तो साउंड क्या हो जाता है, ऑ का साउंड हो जाता है, ध्यान रखना। क्या साउंड हो जाएगा, ऑ का साउंड हो जाएगा डबल एल आने पे ए के बाद, ठीक है। जैसे इट्स नॉट आल, इसे आल नहीं ऑल पढ़ेंगे। ऐसे ही सी, ए के बाद डबल एल आ गया कॉल, ऐसे ही एच, एच के बाद एच हो गया हा, ठीक है, और यहाँ पे ऑल तो ये हो गया हॉल, है ना, ऐसे हॉल। ऐसे ही यहाँ पर देखिए स्मा, एसम हो गया स्मा, स्मा के बाद ए डबल एल स्मॉल, ऐसे ही वॉल, मॉल, फॉल, स्टा, स्टा, स्टॉल, ऐसे ही ball, T A double L tall, टाल नहीं टल, टाल ऐसा नहीं, टॉल, ओ का साउंड निकाल के आपको बोलना है जब भी ए के बाद डबल एल आता है तो ए का साउंड हो जाता है ओ का, ठीक है। चलिए रूल नंबर फोर देखते हैं। अब हमारे पास है रूल नंबर फोर, ध्यान से देखें, देखिए क्या कहता है रूल नंबर फोर। कह रहा है जब किसी वर्ड में ए के बाद आर आए तो ए को आ, अब ए को ए नहीं आ पढ़ेंगे अगर किसी वर्ड में ए के बाद आर आ जाता है तो। जैसे बार्क में बी ए के बाद आर आ गया तो इस बार्क, तो बी, बी से बना बा, ठीक है, और ये ए, ए से हो गया, हमें आ लगाना है ना, आ का साउंड लगाना है, तो ये हो गया बा। उसके बाद रा का को पढ़ने के लिए का के ऊपर हम कन्हैया बैठा देंगे रा को, तो बार्क, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर मार्ग, तो एम है हमारा मा, मा फिर ये आ का डंडा लगेगा आ के लिए, और आ आर और जी के लिए हम पहले जी के लिए गा लगाएंगे और ऊपर रा को कन्हैया बैठा देंगे गा के, ठीक है। छोटे बच्चे तो वैसे भी कन्हैया बैठते हैं ना। इसी तरह से सी ए आर टी, तो यहाँ पे हम क्या पढ़ेंगे, कार्ट। अब एक बात और आपको बता दूं कि सी के बाद जब भी ए आता है तो सी का उच्चारण सी नहीं का हो जाता है, है ना।
ऐसे ही पी ए आर आया पार्क, ऐसे ही डी के बाद ए आर आ गया डार्क, एम के बाद ए आर के मर्क नहीं मार्क, क्योंकि हमें आ लगाना है, ए के बाद आर आ जाए तो ए का साउंड आ हो जाता है। फार्म, हार्म, यार्न, इसी तरह से वार्न या वार्म, दोनों वर्ड भी बन सकते हैं, ठीक है। तो हमें पता चला कि ए के बाद अगर आर हुआ तो ए का उच्चारण हमें आ करके लेना है। ये था हमारा रूल नंबर फोर। चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जल्द से जल्द लाइक करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि ये और बच्चों तक जाए और उनको भी इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके और ये आपकी बदौलत मिल पाएगा। जब ए के बाद एस टी या एस के आए तब भी ए का उच्चारण आ ही होगा। जैसे पास्ट के अंदर पी ए, ए के बाद एस टी आ रहा है तो इसे पढ़ेंगे पास्ट। इसी तरह से यहां पर माँ, एम के लिए लगाएंगे माँ, और एक एस के आ गया ए के बाद तो हम इसे पढ़ेंगे मास्क, मास्क, स्क, ठीक है। ऐसे ही बास्क, ऐसे ही टास्क, फ्लास्क, फास्ट, ऐसे ही सी ए एस टी, ए के बाद एस टी आया कास्ट, और सी और ए मिलके का बनाता है, ठीक है। एल ए, एल ए हो गया हमारा ला, और उस एस टी के लिए लास्ट, इस तरह से लास्ट, ठीक है। रूल नंबर फाइव क्लियर हुआ। चलिए आगे चलते हैं रूल नंबर सिक्स की तरफ। रूल नंबर सिक्स बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखिए ध्यान से। कह रहा है जब किसी वर्ड में ए के बाद वाई आए तो ए को ए से पढ़ते हैं। जैसे ए के बाद वाई तो इसे पढ़ेंगे बी के लिए बा लगाया, फिर ए बे, है ना। डी के लिए डा लगाया, उसके बाद डे। ऐसे ही पे, ले, प्ले, प्ले मतलब खेलना, प्ले। मे हमारा महीना, मंथ, मे, इसे मई पढ़ते हैं क्या बच्चे, मई नहीं मे। इसी तरह से इसे से, इसे रे, इसे वे और इसे गे। ये साउंड होता है हमारा ए के बाद जब भी वाई आता है तो ए का साउंड आता है। अब अ का साउंड नहीं आएगा कि माय, साय, राय, गलत नहीं पढ़ना है। ए के बाद वाई होगा तो आप इसे ए का साउंड देंगे, मे, से, रे, वे, डे, इस तरह से, ठीक है। चलिए रूल नंबर सेवन पे चलते हैं। अब हमारा रूल नंबर सेवन क्या कहता है, देखिए रूल नंबर सेवन कहता है जब किसी वर्ड में ए आए, देखो ध्यान से सुनना, ए आई के बाद एन या एल हो, एन हो या एल हो, तो भी ए आई का साउंड ए से ही जाएगा। जैसे पेन वर्ड है, इसमें ए आई साउंड आ रहा है तो इसे पेन, ऐसे ही एम, एम के बाद ए आई लिखा हुआ है मेन, जी, जी के बाद ए आई लगाया, लास्ट में एन लगाया तो जी एन, ग ना तो ये हो गया, बीच में लगाओ ए गेन। ऐसे ही एच एल, ह ला तो ये हो गया, और ए आई लगाएंगे तो हेल। इसी तरह से फ ल, फल तो ये हो गया, देखो फ और उधर लगाए ला, फल, फल तो ये हो गया, लेकिन ए आई लगाने के लिए फेल। इसी तरह से बला, बल तो ये हो गया, बला बल, बीच में ए आई है, ए आई के लिए एक ही मात्रा बेल। इसी तरह से राना, राना के लिए रन तो ये हो गया, लेकिन ए आई के लिए एक ही मात्रा रेन। ऐसे ही माला, माला लगाया माल, और ए आई की मात्रा के लिए, ए आई के लिए आप मात्रा लगाएंगे एक ही तो मेल। इस तरह से आप इसको पढ़ेंगे। ए आई के बाद अगर एन और एल है तो ए आई को ए के साउंड से आप वर्ड को पढ़ के देखें, आपका वर्ड जो बोला जाएगा वो गलत कभी नहीं हो सकता, ठीक है। ये रूल पत्थर की लकीर है, इसलिए इनको नज़रअंदाज नहीं करना। इसी रूल को english इसी माध्यम से सीखी जाती है। जब किसी वर्ड में ए के बाद आर ई आए तो ए को ए आ पढ़ते हैं। देखो ध्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई ऐसा शब्द है जिसमें ए आए, ठीक है, उसके बाद आर ई आ जाए, जैसे ये आर ई आ गया, तो आप इसको ए आ साउंड से पढ़ेंगे। जैसे केयर, तो डी है तो डेयर, एफ है एफ ए आर ई तो फेयर, इसी तरह से एम है तो मेयर, इसी तरह से एल है तो लेयर, इसी तरह से एस एच शेयर। तो ए के बाद आर ई आता है तो ए आ का साउंड निकालना है, ए आ, ए आ, ठीक है। ये था हमारा रूल नंबर एट। चलिए अब चलते हैं रूल नंबर नाइन की तरफ। जब किसी वर्ड में ए आई के बाद आर आए, अब फिर सुनना ध्यान से, ए आई के बाद अगर क्या है आर आए, तो ए आई को क्या पढ़ते हैं, ए आ। अगर ए आई के बाद आर आ जाए तो भी इसको ए आई पढ़ते हैं। जैसे सी एच ए आई आ गया, उसके बाद आर आया चेयर। इसी तरह से ए आई आया, आर आया तो पेयर। एच रा, एच और रा क्या हुआ, एच और रा तो हरा हो गया, लेकिन ए आई आई तो क्या पढ़ेंगे, ए आ, तो हेयर। इसी तरह से आर और लास्ट में क्या है आर, तो आर और बीच में पा भी है, पी भी है, आर भी है और क्या है आर भी है, तो ये तो हो गया। अब देखो ई के लिए लगाया ए, पेयर, रिपेयर, और यहाँ पर ए या, ए का साउंड है तो ए मात्रा और या एयर, तो हो गया रिपेयर। लेकिन यहाँ पे आर ई है तो it's not रे, इट्स री, रिपेयर, आर ही है ना, री का साउंड निकालता है। ऐसे ही एयर, ऐसे ही फ और रा तो फेयर, बीच में ए का साउंड लगाना है। तो ए का साउंड कब लगाना है, जब ए आई के बाद आपको आर दिखाई देता है तो आपको ए का साउंड लगाना होता है। Rule number ten, rule number ten क्या कहता है, देखिए रूल नंबर टेन हमें ये याद रखना है, अगर कोई ऐसा वर्ड है जिसमें ए यू आया हो, है ना, तो ए यू को अ पढ़ेंगे, ध्यान रखना। कोई भी ऐसा वर्ड आपको मिल जाए english का जिसमें ए यू हो तो प्यारे बच्चों वहां पे आपको क्या पढ़ना है, उसका साउंड निकालना है अ का। फॉर एग्जाम्पल इस वर्ड को आपने देखा, बहुत बड़ा वर्ड है, तो आपने ए यू का वर्ड देखा तो इसे आप पढ़ेंगे कॉट। ऐसे ही एन ए यू नौ टी, नॉटी, डॉटर, डॉटर, ऐसे ही कॉ, सी के बाद ए यू कॉ, ये कौसे नहीं है, कौसे, it's cause, C A U S E, cause. इस तरह से आप ए यू को क्या साउंड देते हैं? अ का। क्लियर हो गई बात? चलिए रूल नंबर इलेवन, जब किसी वर्ड में ए डब्ल्यू आए, अगर कोई शब्द ऐसा जिसमें ए डब्ल्यू आए तो ए डब्ल्यू को भी अ से पढ़ा जाता है, ए डब्ल्यू को भी। आपको पता है ना हमारा कानून, ए डब्ल्यू आया लॉ पढ़ा जा रहा है ना, लिखा भी हुआ है लॉ, ऐसे ही क, ऐसे ही सौ, रॉ, फॉन, फॉन, ऐसे ही शॉ, शाह से बना, एस एच से बना शाह, और यहाँ पर अ लगाना है तो हम लगाएंगे आ का डंडा और ये, और लास्ट में ला है, एल है तो ला, शॉल। इस तरह से आपने देखा कि ए डब्ल्यू को हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं अ, ठीक है। चलिए अब हमारा ये तो था सारा आ, ए से रिलेटेड सारा मैंने आपको उच्चारण बताया, उसके रूल और नियम बताए ग्यारह के ग्यारह, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं ई से रिलेटेड। दोस्तों वीडियो बहुत लेंदी बन जाएगी अगर हम इसी वीडियो में सारे टॉपिक ले लेते तो, तो हमने ए और ई को कवर किया है। अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा हो, इंटरेस्टेड लगा है वीडियो, तो वीडियो को कमेंट करिए, ज़रूर बताइए कि सर हमें पार्ट टू भी चाहिए, तो मैं आप लोगों के लिए पार्ट टू भी लेकर आऊँगा दोस्तों, और विस्तार से बताने के लिए। तो ए ई को मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ, ओ आई और यू इनको भी हम कवर करेंगे अपने पार्ट टू की वीडियो के अंदर, ठीक है। हम वीडियो जरूर डालेंगे आप लोगों के लिए। ई के उच्चारण के नियम क्या कहते हैं? कहता है जब दो या तीन कॉन्सोनेंट के बीच में ई हो तो ई को ए पढ़ते हैं, ई नहीं पढ़ते, ध्यान रखना। वैसे तो इसका उच्चारण ई होता है, लेकिन जब ये कॉन्सोनेंट के बीच में होता है तो हम इसे साउंड क्या निकालते हैं, साउंड ए का निकालते हैं, ए का। जैसे एस ई टी, तो ये सीट नहीं, ई नहीं है, ये सीट नहीं, इसे पढ़ेंगे सेट। इसी तरह से D E N den, N E T net, G E T get, ऐसे ही P E T pet, L E T let, H E N hen, hen, और डब्ल्यू टी, डब्ल्यू से बना वा और टी से बना टा, और पढ़ेंगे क्या, वेट। ए का साउंड लगाना है, वे, ए, ठीक है। इस तरह से आप इसको क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा देखिए यहां पे रूल क्या कहता है, देखो जब किसी वर्ड में डबल ई आए तो डबल ई को ई का साउंड देते हैं। मतलब एक तो होता है छोटी ई की मात्रा पढ़ते हैं ई, एक होता है ई, तो इसे आपको क्या करना है, इसे आपको स्ट्रेच करना है, स्ट्रेच क्या करना है, स्ट्रेच करना है ई, ठीक है। जैसे ये है डा और ये है पा, ये दो हमारे क्या हैं, ये दो हमारे कॉन्सोनेंट हैं, डा और पा, बीच में ई, तो ई की मात्रा लगाएंगे तो डीप हो जाएगा। ऐसे ही यहां पर है फा और यहां पर हमारा है टा, और हमें ई का साउंड निकालना तो बन जाएगा फीट। ऐसे यहाँ है का और यहाँ है पा और ये हो जाएगा कीप। इस तरह से यहाँ है हा और लास्ट में है एल यानी कि ला, तो ये हो जाएगा हील। इसी तरह से जीप और वीक, वीप। तो डबल ई आपको अगर दिखाई देता है वर्ड्स के बीच में तो आप उसका साउंड ई से निकालते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हमारा रूल नंबर थ्री ई का क्या कहता है, देखो इसको। जब किसी वर्ड में ई ए आए तब भी उसको क्या पढ़ेंगे, ई ही पढ़ेंगे। जैसे डबल ई को तो ई पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, बड़ी ई ए को भी ई ही पढ़ेंगे। जैसे बी ई ए टी तो बीट, एच ई ए टी तो हीट, एन ई ए टी तो नीट, पी ई ए के तो पीक, सी है ना, कितना आसान, एल ई ए एन तो ये एल और ना, एल ये रहा और एन ये रहा, है ना, बीच में ई ए के लिए लीन। ऐसे ही टी, इसको टिया नहीं पढ़ेंगे, टी पढ़ते हैं। अब आप समझ पा रहे होंगे कि ये रूल्स कितने इंपॉर्टेंट हैं इनिशियल स्टेज के अंदर। अगर आप वर्ड्स को सही से उच्चारण करना चाहते हैं तो उसकी प्रोनाउंसिएशन आपको पता होनी है, होना, होनी चाहिए, और पता करनी है तो आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जब ई ए या डबल ई के बाद आर आ जाता है, मतलब अगर कोई वर्ड है जिसमें ई ए आ रहा है फिर आर आ रहा है, या डबल ई आ रहा है तो आर आ रहा है, तो ई ए या डबल ई को हम ई आ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, ध्यान से देखो, हम उसे क्या पढ़ते हैं, ई प्लस आ, ई आ। जैसे डबल ई आ गया, अब देखो डबल ई आया और उसके बाद आर आ गया, तो अब ये डी नहीं डिया, ई नहीं अब ई आ, क्योंकि डबल ई के बाद आर आ गया या ई ए के बाद आर आ रहा है तो रूल चेंज हो जाता है। ऐसे ही फिया, टिया और चिया आया ना, ई आ का साउंड आया था, चीयर, डियर, फियर, टीयर, इस तरह का साउंड आएगा। तो आपको पता होना चाहिए ई ए या डबल ई ओ, उसके बाद आर आ जाए अगर वो वर्ड दिखाई दे आपको, देखो ई ए लगा हुआ है, यहाँ पे डबल ई लगा हुआ है, लास्ट में आर है, तो यहाँ पर साउंड होगा ई आ का। और इससे पहले हमने पढ़ा था कि अगर डबल ई है और ई ए है तो भी हमारा साउंड क्या रहेगा, साउंड हमारा ई का रहेगा, ई। लेकिन यहाँ पे ई आ हो गया, क्यों? क्योंकि लास्ट में आर लगा हुआ है। ये फर्क समझ आया? आप देखिए ये वाला रूल हमारा फिफ्थ क्या कहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, सही से देखा जाए तो। अगर किसी वर्ड में ई के बाद आर आए तो ई को आ पढ़ते हैं, ई नहीं पढ़ते। देखो ध्यान से देखो, अब यहाँ पे ई के बाद क्या है, आर है, तो इसे पढ़ेंगे हिर्ब नहीं, इसे पढ़ेंगे हर्ब। ऐसे ही वी के बाद ई और ई के बाद आर आया तो इसे पढ़ेंगे वर्ब। इसी तरह से टी, ई के बाद आर आया, इसे पढ़ेंगे टर्म। इसी तरह से जी बाद जी के बाद ई है, ई के बाद ठीक आर लगा हुआ है, तो ई आर मिलकर क्या बन जाता है, अ बन जाता है, तो यहाँ पर बनेगा जर्म, है ना। अब आपको समझ में आया ये रूल कितने इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब रूल नंबर सिक्स बड़े ध्यान से देखिए, इंपॉर्टेंट है।
वीडियो लेंथी ना हो जाए इसलिए मैंने कुछ ही कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। नेक्स्ट पार्ट में आप लोगों के लिए जरूर लाऊंगा। और अगर आपने डिमांड में या कमेंट में अगर आंसर लिख दिया, कमेंट में आपने बता दिया कि सर नेक्स्ट पार्ट हमें ज़रूर चाहिए, आप ज़रूर लाएं, फिर तो मैं डालने ही वाला हूँ, बस समझ लीजिए। तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा आपको, ठीक है। जब किसी वर्ड में ई के बाद डब्ल्यू आए तो ई डब्ल्यू को हम क्या पढ़ते हैं, ई यू से पढ़ते हैं, ई यू। जब किसी वर्ड में क्या होगा, ई के बाद डब्ल्यू आए तो ई डब्ल्यू को हम ई यू पढ़ेंगे। जैसे डी ई के बाद डब्ल्यू डी यू, इसी तरह से एम है, एम से बना म, और ई यू के लिए हम पढ़ेंगे म्यू, और ये एम जो है ये हाफ लगेगा म्यू। इस तरह से एफ ई डब्ल्यू तो ये हो जाता है फ्यू, ऐसे ही एन ई डब्ल्यू तो ये हो जाएगा न्यू। तो ई डब्ल्यू का साउंड हमारा ई यू का साउंड होता है, E U. D U, M है तो म्यू, एन है तो न्यू, एफ है तो फ्यू, और आर होता तो रियू, डी होता तो डी यू, के होता तो क्यू। इस तरह से ई डब्ल्यू से हम ई यू का साउंड निकालते हैं। तो दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और हाँ, अगर आप इसका पार्ट टू भी देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि सर हमें पार्ट टू चाहिए। मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए पार्ट टू बनाऊंगा, जिसके अंदर हमने यहाँ पर देखा ए और ई को किस तरह से हम वर्ड के अंदर लगाकर और हम उसका उच्चारण सीख सकते हैं। इसी तरह से ए ई हमने कर लिया, आई ओ यू पे भी मैं वीडियो ज़रूर आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। नेक्स्ट वीडियो तक इंतजार कीजिएगा। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then good bye.